Hello students, welcome back once again. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे important NEET question from the topic endomembrane system. इसके अंदर हम बात करेंगे गोल्जी बॉडी, लाइसोसोम, vacuole के बारे में और साइटोस्केलेटन के माइक्रोट्यूब्यूल के बारे में। हम यहाँ पे क्वेश्चंस देखेंगे जो NEET में पूछे गए हैं और जो NEET पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है पॉलीमॉर्फिक सेल ऑर्गेनल इज। तो जो पॉलीमॉर्फिक सेल ऑर्गेनल होती है, पॉलीमॉर्फिक का मतलब होता है many morphological forms, many morphological form. तो जो पॉलीमॉर्फिक सेल ऑर्गेनल है उसके अंदर हमेशा आता है लाइसोसोम। लाइसोसोम जो होता है it is bound by single membrane and it has ability to change its structure. वो अपना स्ट्रक्चर चेंज कर लेता है, कभी वो ऑटोफेजिक vacuole बन जाता है, कभी रेसिडुअल बॉडी बन जाता है, कभी फेगोसोम बन जाता है। तो इसी वजह से हम जो पॉलीमॉर्फिक सेल ऑर्गेनल हो गई वो हो गई lysosome, right. Second question is secondary lysosome containing undigested substances are called. तो ऐसा लाइसोसोम, सेकेंडरी लाइसोसोम जिसके अंदर अनडाइजेस्टेड सब्सटेंसेस होते हैं, मतलब वो सब्सटेंसेस जिनकी डाइजेशन बहुत अच्छे से नहीं हुई, ठीक है, जो अनडाइजेस्टेड रह गए, तो उसके लिए हेट्रोफेगोसोम नहीं होगा, डाइजेस्टिव vacuole भी नहीं होगा, residual body will be the answer. Residual body में आप देख सकते हो नाम से पता चल रहा है रेजिड्यू। रेजिडुअल बॉडी वो होती है जिसमें कुछ बचा रह जाता है। रेजिड्यू का मतलब होता है लेफ्ट ओवर। तो रेजिडुअल बॉडी के अंदर अनडाइजेस्टेड वेस्ट बच जाएगा। तो residual body is secondary lysosome containing undigested waste. Third question is dictyosome is. Dictyosomes क्या होते हैं आपको याद रखना है, प्लांट्स के अंदर जो गोल्जी है उसको डिक्टियोसोम बोलते हैं because it is present in unconnected units के फॉर्म में प्रेजेंट होती है। तो ऑप्शन देख लेते हैं अपना, interconnected cisternae in animals, animals में तो होगा ही नहीं, प्लांट्स में होता है ये। Non connected cisternae in plants, rough endoplasmic reticulum, smooth endo. Okay, तो यहाँ पर देखो आंसर हो गया सेकंड। सेकंड में लिखा है non connected cisternae in plants. तो प्लांट्स के अंदर जो गोल्जी है वो डिफ्यूज्ड फॉर्म में मिलती है, अनकनेक्टेड यूनिट्स के फॉर्म में मिलती है, उसी को हम डिक्टियोसोम बोलते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन is, ये NEET 2018 में पूछा गया है, the golgi complex participates in. Golgi complex का किस चीज़ में फंक्शन होता है? तो सबसे पहला है fatty acid breakdown, formation of secretory vesicles, activation of amino acids या फिर रेस्पिरेशन इन बैक्टीरिया। तो देखो रेस्पिरेशन की साइड तो माइटोकॉन्ड्रिया होती है, है ना, तो ये तो होगा नहीं। और अगर हम बात करें बैक्टीरिया में भी, तो बैक्टीरिया में रेस्पिरेशन माइटोकॉन्ड्रिया में भी नहीं होगी, वहाँ पर मीजोसोम्स में होती है। फोर्थ ऑप्शन गलत हो गया। फैटी एसिड ब्रेकडाउन नहीं करवाता है, तो यहाँ पर गोल्जी का मेन फंक्शन होता है Golgi forms secretory vesicles. Golgi को हम ट्रैफिक पुलिस ऑफ सेल भी बोलते हैं, ट्रैफिक पुलिस ऑफ सेल।
इसीलिए बोलते हैं क्योंकि इसका काम होता है to control the movement of substances within the cell and outside the cell. इसमें क्या होता है, सिक्रीटरी वेसिकल्स बनती हैं, उनके अंदर डिफरेंट सब्सटेंसेस पैक होते हैं और फिर वो सेल के अंदर डिफरेंट डेस्टिनेशंस में मूव करते हैं, राइट। तो ये NEET 2018 में गोल्जी से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा गया था। Now next question is question number 6, packaging of material and their delivery either to intracellular targets or outside the cell is performed by. तो मटेरियल की पैकेजिंग, पैकेजिंग आपको देखना है, मटेरियल की पैकेजिंग कौन करता है, golgi complex, और फिर उसको डिफरेंट डेस्टिनेशन में सेल में भेज देता है। तो यहाँ पर आंसर होगा Golgi apparatus. Next is a cell organelle containing hydrolytic enzymes. Hydrolytic enzymes are those enzymes which cause hydrolysis, जो हाइड्रोलिसिस कर देती हैं सब्सटेंसेस का, उनको बोलते हैं हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स। तो हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स हमेशा मिलती है लाइसोसोम के अंदर, तो इसका आंसर हो जाएगा लाइसोसोम। इसी वजह से हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स के प्रेजेंट होने की वजह से ही हम लाइसोसोम को सुसाइडल बैग्स बोलते हैं, suicidal bags of cell, right. Now question number 8 is which one of the following cell organelle is enclosed by single membrane. ये NEET 2016 में पूछा गया है, ऊपर वाला क्वेश्चन भी NEET 2016 में पूछा गया था कि कौन सा ऑर्गेनल है जो कि सिंगल मेम्ब्रेन से बाउंड है। तो आपको याद रखना है न्यूक्लियाई, माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट, ये तीनों ही डबल मेम्ब्रेन से बाउंड होते हैं। इन दो तीनों के चारों तरफ डबल मेम्ब्रेन होता है। बट जो लाइसोसोम है, जैसे हमने पहले भी बात करी थी, lysosome is bound by single membrane, right. Question number ninth is nuclear envelope is a derivative of. Nuclear envelope किसका डेरिवेटिव है, किससे बना है? ये AIPMT 2015 में पूछा गया था। तो आपको याद रखना है न्यूक्लियर एनवलप, जो न्यूक्लियस का एनवलप होता है, बाहर वाली कवरिंग होती है, उसके जस्ट पास में मिलता है endoplasmic reticulum, और जो endoplasmic reticulum मिलता है वो भी आर ई आर वाला मिलता है। तो इसलिए इसको बोल देंगे कि it is a derivative of R E R, rough endoplasmic reticulum, rough E R. Nucleus का स्ट्रक्चर देखो तो न्यूक्लियस का स्ट्रक्चर इस तरह से है, बाहर वाला मेम्ब्रेन ऐसा होता है, तो ये अंदर वाला इनर मेम्ब्रेन हो गया, ये बाहर वाला आउटर मेम्ब्रेन, और आउटर मेम्ब्रेन के ऊपर यहाँ पर राइबोसोम्स मिलते हैं। तो राइबोसोम्स मिलेंगे तो वो रफ endoplasmic reticulum में ही मिलेंगे। इसका मतलब है न्यूक्लियस का जो बाहर वाला एनवलप है, it is a derivative of rough endoplasmic reticulum.
Next question number 10 is very very important question. ये AIPMT 2010 में पूछा गया था और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये एनसीईआरटी की डायरेक्ट लाइन से उठाया गया क्वेश्चन है। An elaborate network of filamentous proteinaceous structure present in the cytoplasm which help in the maintenance of cell shape. कौन सा ऐसा स्ट्रक्चर है जो कि नेटवर्क है किसका, फिलामेंटस प्रोटीन्स का, एंड वो कहाँ प्रेजेंट है, साइटोप्लाज्म में, और उसका काम है सेल शेप को मेंटेन करना। तो इसमें हमेशा रोल आएगा साइटोस्केलेटन का। साइटोस्केलेटन ही इलेबोरेटेड नेटवर्क होता है प्रोटीन के फिलामेंट्स का, ठीक है। डायरेक्टली एनसीईआरटी की में जो साइटोस्केलेटन की डेफिनेशन लिखी हुई है वो उठाकर यहाँ पर दी है। क्वेश्चन नंबर 11 थे, cytoskeleton is made up of. AIPMT 2009 में पूछा गया था कि साइटोस्केलेटन किसका बना होता है। तो पहले ही क्वेश्चन में हमने देखा it is a proteinaceous structure, protein का बना हुआ है, है ना। तो यहाँ पर इसका आंसर होना चाहिए proteinaceous filaments. Next is membrane of vacuole is. Vacuole के मेम्ब्रेन को हम टोनोप्लास्ट बोलते हैं, हमेशा याद रखना vacuole का मेम्ब्रेन बोला जाता है टोनोप्लास्ट। आउटर मेम्ब्रेन, ये सिर्फ सिंगल मेम्ब्रेन होता है, एक ही मेम्ब्रेन है, डबल मेम्ब्रेन नहीं होता है vacuole में, और उसको बोलते हैं tonoplast. Next is question number 13, important site for formation of glycoproteins and glycolipids is. AIPMT 2011 में पूछा गया है। तो आपको याद रखना है कि जो प्रोटीन्स होती हैं उनके साथ जब शुगर मिल जाता है, शुगर ग्रुप ऐड हो जाता है, तो वो बना देती हैं ग्लाइकोप्रोटीन। इसी तरह जब लिपिड्स के साथ शुगर ऐड हो जाएगा तो बन जाता है ग्लाइकोलिपिड, और ये प्रोसेस होता है गोल्जी में। This process takes place in Golgi apparatus. तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा third. Next question number 14 is the golgi complex plays a major role in. Golgi का मेजर रोल किसमें है? ये NEET 2013 में पूछा गया है। डाइजेस्टिंग प्रोटीन्स एंड कार्बोहाइड्रेट, ये डाइजेस्ट करने का काम तो लाइसोसोम का होता है, क्योंकि लाइसोसोम के अंदर हाइड्रोलिटिक एंजाइम होती है, तो ये गलत हो गया। As energy transferring organelle, energy transfer करने का काम होता है माइटोकॉन्ड्रिया का, ये वाला काम है ऊपर वाला लाइसोसोम का। In post translational modification of proteins and glycosidation of lipids. तो हमने पीछे क्वेश्चन देखा था, उस पर आपको बताया था कि प्रोटीन्स के बनने के बाद उनकी जो मॉडिफिकेशन होती है, तो प्रोटीन्स बनने वाले प्रोसेस को ट्रांसलेशन बोलते हैं, और उसके बाद उसकी मॉडिफिकेशन हो रही है तो वो पोस्ट ट्रांसलेशन हो गया, है ना। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं प्रोटीन सिंथेसिस को बोला जाता है ट्रांसलेशन, सिंथेसिस के बाद मॉडिफिकेशन हो रही है तो उसको बोलेंगे पोस्ट ट्रांसलेशन मॉडिफिकेशन, ठीक है। तो ये कहाँ कौन करवाता है, गोल्जी, तो इसका आंसर हो गया थर्ड। नेक्स्ट देख लेते हैं trapping the light and transforming into chemical, ये एक फंक्शन होता है क्लोरोप्लास्ट का, तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया, तो आंसर हो गया third. Next is the osmotic expansion of cell kept in water is chiefly regulated by. जब हम सेल को पानी के अंदर रखते हैं, वाटर में रखते हैं, तो उसमें ऑस्मोटिक एक्सपेंशन हो जाती है, सेल की साइज इंक्रीज हो जाती है, तो इसे कौन कंट्रोल करता है, ये NEET 2014 या AIPMT 2014 में पूछा गया है। तो ये it is under the control of vacuole. Vacuole का काम होता है ऑस्मोटिक कॉन्सेंट्रेशन को मेंटेन करना, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चंस हैं आपके endomembrane system में एंड साइटोस्केलेटन में से। अब यहाँ पे देख सकते हैं मेजॉरिटी ऑफ द क्वेश्चंस जो पूछे गए हैं वो गोल्जी अपैरेटस से पूछे गए हैं। तो गोल्जी, ई आर, लाइसोसोम ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से हर बार कोई ना कोई क्वेश्चन ज़रूर आता है। आप इन क्वेश्चंस को ज़रूर प्रैक्टिस करिए, it will help you in your NEET exam. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you so much for watching.